आज के video में हम बात करने वाले हैं इंडियन रेलवे की जॉब के बारे में और उस पोस्ट के बारे में जिसको लेकर के आप सभी के ढेर सारे कमेंट्स आ रहे थे। वो पोस्ट है इंडियन railway ticket counter की पोस्ट। आप सभी में से बहुत से कैंडिडेट का ये कमेंट्स है, ये क्वेश्चन है कि ticket counter की जो जॉब होती है, जो पोस्ट है, इस पर कैसे भर्ती होते हैं। या बहुत सी पोस्ट ऐसी होती है, हम देखते हैं अलग अलग डिपार्टमेंट्स में वर्क करते हुए देखते हैं, लेकिन हमें उस पोस्ट का पर्टिकुलर किस नाम से वो जाने जाते हैं, किस पोस्ट पर वो पोस्टेड हैं, ये हमें नहीं पता होता है। इसी में से एक पोस्ट है railway ticket counter की। आप सभी जानते हैं ticket counter पर जो टिकट देते हैं वो ticket counter पर बैठते हैं, उनका ये वर्क है। बट ये किस नाम से जाने जाते हैं, यानी इनकी जो वैकेंसीज आती हैं इंडियन रेलवे में वो किस नाम से रिलीज होती है, किस नाम की पोस्ट पर ये भर्ती की जाती है, ये आप सभी नहीं जानते हैं। तो इसी को लेकर के आप सभी के जो कमेंट्स थे आज इस video में मैं क्लियर करूंगी और railway ticket counter जो पोस्ट है इससे जुड़े हुए सारे इंफॉर्मेशन इस video में दूंगी। इंडियन रेलवे की वैकेंसीज आने वाली हैं, ऐसे में इंडियन रेलवे की जो ticket counter की जो पोस्ट है इस पर भी वैकेंसीज आएंगी और अच्छी खासी वैकेंसी आपको इसमें देखने को मिलेंगी। ओके, सो इस video में हम कवर करने वाले हैं इंडियन रेलवे में ticket counter की जॉब क्या होती है, इसके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, टोटल वैकेंसीज ऑल RRBs, और ये जो टोटल वैकेंसीज है ये मैं आपको प्रीवियस जो notification रिलीज हुआ था उसके बेस पर बताऊंगी कितनी टोटल वैकेंसीज उस टाइम आई थी। और आप सभी जानते हैं एक लंबे टाइम के बाद अब notification रिलीज होगा तो उससे भी बढ़ के वैकेंसीज आपको इसमें देखने को मिलेंगी। Selection procedure, salary, job profile, promotions and medical standard, ये सारे पॉइंट्स हम इस video में क्लियर करने वाले हैं। सो अगर आप इंटरेस्टेड हो video को एंड तक देखिएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. चलिए स्टार्ट करते हैं railway ticket counter job. सबसे पहले तो हम यही जान लेते हैं कि ये जो पोस्ट है, जो जॉब है, किस नाम से जानी जाती है। तो इंडियन रेलवे में कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, ये जो पोस्ट है CCTC, short form CCTC, commercial cum ticket clerk, यही पोस्ट होती है जो आप वर्क करते हुए देखते हैं। ticket counter पर जो बैठे होते हैं वो commercial cum ticket clerk post पर भर्ती होते हैं। ओके, सो अभी ये क्लियर हुआ पोस्ट। और ये जो पोस्ट है ये rrb ntpc के अंतर्गत आती है, railway recruitment board non technical popular category के अंतर्गत ये पोस्ट रहती है। ये अगर हम टोटल वैकेंसीज की बात करें तो लास्ट जो 2019 में वैकेंसीज रिलीज हुई थी उसमें ये commercial cum ticket clerk post पर टोटल वैकेंसीज 4940 टोटल वैकेंसीज आई हुई थी।
काफ़ी लंबे टाइम के बाद अब फिर से नोटिफिकेशन इंडियन रेलवे की तरफ से आएगा। कब तक आता है अभी ये कंफर्म नहीं है, लेकिन वैकेंसी जरूर आएंगी। हो सकता है अब इस बार इससे भी बढ़ के आपको इस पोस्ट पर वैकेंसीज देखने को मिले, क्योंकि लास्ट काफ़ी चार पाँच साल से ये भर्ती नहीं हुई है, तो ऐसे में इससे भी ज़्यादा वैकेंसीज आपको इसमें देखने को मिल सकती है। अब rrb ntpc के अंतर्गत दो तरह की पोस्ट आती हैं, एक तो 12th level की होती हैं और एक ग्रेजुएशन लेवल की होती हैं। तो आपकी ये जो कमर्शियल कम टिकट क्लर्क है, यानी काउंटर, ticket counter की जो पोस्ट है, ये आपकी 12th level की पोस्ट होती है। सो अगर आप टिकट का railway ticket counter पर जॉब लेना चाहते हैं, जो कमर्शियल कम टिकट क्लर्क है, इस पोस्ट पर भर्ती चाहते हैं, तो आपका 12th pass out होना जरूरी है किसी भी स्ट्रीम से। आपने किसी भी सब्जेक्ट से, साइंस से, आर्ट से, कॉमर्स से, किसी से भी आपने अपना 12th complete किया है, आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबिलिटी रखते हैं। अब अगर हम बात करें कि इसमें एज लिमिट क्या रहती है, तो 12th level की ये पोस्ट है इंडियन रेलवे में, तो इसके लिए जो एज है मिनिमम 18 एंड मैक्सिमम 30 ईयर रखी गई है। 18 से 30 साल आपकी एज होनी चाहिए जनरल कैंडिडेट के लिए। रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट को रिलैक्सेशन मिल जाएगा। ओके, सो ये यहाँ पर हमने एलिजिबिलिटी देखी। अब बात करेंगे सैलरी की। तो commercial cum ticket clerk post पर जो सैलरी रहती है, ये भी आपको अच्छी खासी सैलरी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। लेवल 3 से इसमें आपकी सैलरी रहती है। ओके, 12th level की यही एक पोस्ट है जहां पर लेवल 3 से आपको सैलरी रहेगी और इनिशियल जो आपकी सैलरी है वो लगभग इक्कीस हज़ार सात सौ इनिशियल स्टार्टिंग बेसिक पे रहेगा, लेकिन साथ में इसमें आपके जो भी अलाउंसेज हैं वो इंक्लूड होते हैं, तो आपकी 30 से पैंतीस हज़ार के आसपास आपकी सैलरी बनती है। अब डिपेंड करता है आप कहाँ पर पोस्टिंग है, क्योंकि सिटी पर भी इनके अलाउंसेज कितना परसेंटेज आपको मिलेगा ये डिपेंड करेगा। ओके, सो यहाँ पर हमने सैलरी देखी और अब हम बात करेंगे मेडिकल स्टैंडर्ड की। तो railway commercial cum ticket clerk post के लिए मेडिकल स्टैंडर्ड वी टू होता है। अब आप नहीं जानते अगर वी टू क्या होता है, तो इंडियन रेलवे के सभी पोस्ट के लिए क्या-क्या मेडिकल स्टैंडर्ड होता है, किस पोस्ट के लिए क्या मेडिकल स्टैंडर्ड होता है, and A one, A two, B two, C one ये क्या होते हैं अगर आप नहीं जानते हैं तो ये भी आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन पर दूंगी, उसको विजिट कर लीजिएगा। रेलवे की वैकेंसीज आ रही हैं, ऐसे में आपको आपका मेडिकल स्टैंडर्ड पता होना चाहिए कि आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं क्या आप उस पोस्ट पर मेडिकली फिट हैं या नहीं। सो आप उसको एक बार विजिट जरूर कीजिएगा। अब अगर हम बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो commercial cum ticket clerk post के लिए जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसमें आपका 2 स्टेजेस कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, C B T 1, C B T 2। अभी तक जो प्रीवियस नोटिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंगली आपको बता रही हूँ, क्योंकि न्यू इन्फॉर्मेशन तो अभी आई नहीं है, रिक्रूटमेंट रूल या जो भी नोटिफिकेशन, सो हम प्रीवियस नोटिफिकेशन को लेकर के यहाँ पर चल रहे हैं। 2 स्टेजेस सीबीटी एग्जामिनेशन होगा, CBT means computer based test, इसके बाद document verification and medical examination. ये आपका सिलेक्शन प्रोसीजर है इस पोस्ट के लिए।
अब देखेंगे हम प्रमोशन। अगर आप commercial cum ticket clerk post पर भर्ती होते हैं तो इसके बाद आप प्रमोट होकर के, प्रमोशन लेकर के senior commercial cum ticket clerk बन सकते हैं। उसके बाद आगे प्रमोशन लेकर के chief commercial cum ticket clerk and बाद में आप बन सकते हैं असिस्टेंट स्टेशन मास्टर। सो इस तरह से आप इस पोस्ट से प्रमोशन ले सकते हैं एंड असिस्टेंट मास्टर जो स्टेशन मास्टर है उस पोस्ट पर आप इस प्रमोशन ले सकते हैं। सो, काफ़ी अच्छी पोस्ट है railway ticket counter job जो कि commercial cum ticket clerk, Indian railway commercial cum ticket clerk नाम से जानी जाती है। आप लोगों के जो डाउट थे, जो क्वेश्चन थे कि काउंटर पर जो ticket counter पर बैठते हैं वो किस नाम से जाने जाते हैं, किस पोस्ट पर भर्ती होती है, कैसे भर्ती होती है, ये सारी इंफॉर्मेशन आप लेना चाहते थे। सो मैंने इस video में आपको सब कुछ क्लियर किया उसका। इस पोस्ट से रिलेटेड जितनी इंफॉर्मेशन मुझे थी, जितना मैं आपको दे सकती हूँ, बता सकती हूँ, उतना मैंने आपको यहाँ पर सारे पॉइंट्स क्लियर कर दिए। फिर भी अगर आपके मन में डाउट होता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब इस बार जो वैकेंसीज आ रही हैं और प्रीवियस अगर हम वैकेंसीज देखें तो rrb ntpc की जो ट्वेल्थ लेवल की जितनी भी वैकेंसीज आई थी, लास्ट जो नोटिफिकेशन है उसमें सबसे ज़्यादा जो वैकेंसीज आई हुई थी वो कमर्शियल कम टिकट क्लर्क की पोस्ट पर ही आई थी। 4900 प्लस जो पोस्ट थी, सबसे ज़्यादा इसी पोस्ट के लिए वैकेंसी रिलीज हुई थी। तो ऐसे में आपको भी अगर 12th level आप अप्लाई कर रहे हैं तो इस पोस्ट को आप जरूर ध्यान रखिएगा। इसके लिए लास्ट सबसे ज़्यादा वैकेंसीज आई थी एंड काफ़ी लंबे टाइम के बाद आ रही हैं, तो आगे भी आपको इससे भी ज़्यादा वैकेंसी देखने को मिल सकती हैं। सो, अगर आपने इंडियन रेलवे की तैयारी कर रहे हैं 12th level से non technical post के लिए, तो उसमें इस पोस्ट पर वैसे बहुत सी पोस्ट हैं, इस पोस्ट को भी आप जरूर ध्यान में रखिएगा। सैलरी अच्छी है, जॉब अच्छी है आपकी। एंड ये video अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। एंड अदर कोई भी आपके मन में क्वेरी है, डाउट है, क्वेश्चन है, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.